नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों मैं फिर जो मैच कवर करने वाले हैं women's inter zonal T twenty trophy का मैच नंबर नाइन, जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा E Z women's versus C Z women's के बीच। डीप प्लान्स करेंगे इस वीडियो में फुल स्टेप इन्फो। दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इसी वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पे मिलती रहे। दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो आपने जल्दी से आके हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाना, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ लिंक पर क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों कभी कभार लिंक वर्क ना करें तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पर सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। उन्नीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर होंगे। वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों बात कर लेते हैं मैच की। तो मैच अब से कुछ देर बाद शाम में चार बज के तीस मिनट से स्टार्ट होगा। और दोस्तों जो मैच होने वाला है भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ के अंदर ये मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों कि यहाँ के विकेट की, तो यहाँ का जो विकेट होता है ओवरऑल बैलेंस होता है। यहाँ पे दोस्तों शुरुआती वर्ष जो होते हैं उसमें बैटर्स के लिए बढ़िया विकेट रहता है, बॉल अच्छे तरीके से बैट पे आता है। लेकिन जैसे जैसे मैचेस होते जाते हैं बॉल थोड़ा सा पुराना होता है तो फिर स्पिनर्स को यहाँ पे ठीक ठाक टर्न भी मिलता है। और वुमेंस मैचेस में वैसे भी स्पिनर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, क्योंकि वुमेंस मैचेस में पेसर्स थोड़ा मतलब रन कम देते हैं, लेकिन वुमेंस में जो स्पिनर्स होते हैं वो विकेट ज़्यादा लेते हैं औसतन, क्योंकि वुमेंस मैचेस में स्पिनर्स को लोग थोड़ा ज़्यादा ही टारगेट करते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो मेन स्पिनर्स हैं जो अपने चार ओवर पूरे डालने वाले हैं वो आपकी टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे। बैट्समैन सिर्फ टॉप ऑर्डर के ही कवर करने की कोशिश करिएगा। स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहले ई जेड वुमेन से। तो जो यहाँ पे ईस्ट जोन वुमेन्स की टीम है, दो मैच खेले हुए हैं अब तक, दो के दोनों मैच टीम हार के आ रही। और जो दूसरी टीम इस मैच की रहने वाली है काफ़ी मजबूत है, ये टीम अपने दो के दोनों मैच जीत के आ रही। तो आप सात चार या छः पाँच का कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो, छः पाँच का ज़्यादा बढ़िया रहेगा। स्टार्ट करते हैं ईजेड से। इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते देखेंगे माधुरी मेहता, उनके साथ ओपन करने आएंगे अश्विनी कुमारी। देखिए टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं और अच्छा कर रहे हैं। टॉप ऑर्डर के प्लेयर यहाँ पे ज़्यादा अच्छा करते हैं इस विकेट पे। लास्ट गेम में सैंतालीस not out किए थे, उसके पहले सैंतीस रन किए थे। ओपन करती हैं, थोड़ा सा स्लो खेलती हैं, सौ के आसपास का स्ट्राइक रेट रहता है। राइट हैंड बैट्समैन है, कैप्टनसी भी टीम की कर रहे हैं, आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा, दोनों मैच में बैटिंग से अच्छा स्कोर है। इनके साथ ओपन करने आएंगे Ashwini Kumari, right hand batsman है, ये भी मीडियम पेस कभी कभार एक आध ओवर की बॉलिंग कर जाती हैं। लास्ट गेम में दोस्तों उन्होंने ग्यारह रन किए, उसके पहले तेरह किए थे, दो ओवर की बॉलिंग भी कराई थी जहाँ पे एक विकेट मिला हुआ था। तो आपकी टीम में एज अ प्लेयर ट्राई कर सकते हो, क्योंकि दस पंद्रह बैटिंग से कर सकते हैं, प्लस एक आध ओवर की बॉलिंग कराएंगी तो उसमें विकेट लेने के चांसेस बन सकते हैं। मीता पॉल की बात करें, right hand batsman off break कभी कभार बॉलिंग कर जाती हैं, कभी कभार कैप्टन यूज़ कर लेते हैं, लेकिन रेगुलर बॉलर नहीं है और बैटिंग से अभी तक कुछ खास नहीं करा हुआ। लास्ट गेम में नौ रन किए, पहले गेम में चौदह की, एक आध जीएल में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में आपके लिए रिस्की रहने वाली हैं। टू डाउन बैटिंग करते हुए देखेंगे Anuja Patil, right hand batsman है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती हैं, इंडिया के लिए भी खेल चुकी हैं। कुछ टाइम पहले इंडिया टीम से खेला करती थी, लेकिन जैसे जैसे कुछ अच्छे प्लेयर की इंडियन टीम में वापसी हुई तो फिर इनका पत्ता कट गया था। लेकिन डोमेस्टिक में अभी अच्छा करती हैं, दोनों मैचेस में not out उनतीस का स्कोर है, बहुत ज़्यादा तेज नहीं खेलती, लेकिन फिर भी सौ से एक सौ दस के बीच इनका स्ट्राइक रेट रहता है जब बैटिंग करती हैं, और बॉलिंग तीन से चार ओवर हर मैच में डालती हैं। दोनों मैचेस में एक एक विकेट निकाला हुआ है, उनतीस रन बैटिंग से करे हुए। आपकी टीम में बढ़िया पिक रहेंगी, इवन कैप्टनसी की बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि दोस्तों ये बैटिंग करते हुए नजर आएंगे टू डाउन, तो आसानी से इनको बैटिंग मिलेगा, अच्छा खासा ओवर खेलने को मिलेंगे और साथ में तीन चार ओवर डालेंगे तो विकेट निकालने के भी चांसेस अच्छे बनेंगे। प्रियंका वाला कीपिंग करेंगे, लेकिन कुछ खास पिक है नहीं, आप छोड़ सकते हो। झुमकी देवनाथ को भी छोड़ दीजिएगा और यहाँ से रश्मि दे को भी छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे ये तो कीपिंग कर रहे हैं, यहाँ पे जो झुमकी देवनाथ और रश्मि दे दिख रहे हैं, इन दोनों मैचेस में देवनाथ ने तो एक ही मैच खेला है, लेकिन रश्मि दे ने दोनों मैच में कुछ खास नहीं करा हुआ, क्योंकि दोस्तों टीम इनको as a average allrounder use करती है, थोड़ा बहुत ये लोग पार्ट टाइम एक आध ओवर की बॉलिंग भी कभी कभार कर सकते हैं, और बैटिंग इतना ज़्यादा नीचे रहता है कि आता ही नहीं है, और आता भी है तो लास्ट के एक दो ओवर में आता है, तो कोई मतलब नहीं है इन दोनों को आसानी से छोड़िए, ना तो स्मॉल लीग लेना है ना ही आपने ग्रैंड लीग पे लेना है। नीचे चलेंगे तो दोस्तों आपको दिखेंगे यहाँ पे Priyanka Priyadarshini, right hand batsman है, ऑफ ब्रेक बॉलिंग करती हैं, दोनों मैचेस में चार चार ओवर डाला हुआ है, दो विकेट लेने में सफल रही हैं। इंपॉर्टेंट रहेंगे, चार ओवर की पूरी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे तो आपने इनको जरूर ट्राई कर लेना है। यहाँ पे सुकन्या परिदा की बात करें, राइट आर्म मीडियम इस टीम के लिए दस वर्षों में बॉलिंग करती हैं, दो मैचेस में, पहले मैच में टू पॉइंट फोर ओवर, लगभग तीन ओवर की, लास्ट गेम भी तीन ओवर कराए, दोनों मैचेस में तीन ओवर के आसपास डाला हुआ है, तो एज ए प्लेयर ट्राई कर सकते हो। स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट होता है। साइका इसाल लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स हैं, बॉल सेकंड में ट्राई कर सकते हो, तीन से चार ओवर जरूर डालेंगे, अब तक एक ही विकेट लेने में सफल रही, अच्छी चॉइस रहेगी। Devyani Prasad off break bowler है, ये टीम ज़्यादातर मैचेस सारी इसलिए इनके बॉलर्स को ज़्यादा विकेट मिला नहीं है, और बॉलिंग तो ये भी करा रही हैं, बैटिंग सेक्शन मिलेंगे, लेकिन एक प्योर बॉलर है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हो। शांति को मैं लास्ट मैच खेली नहीं थी। अब दोस्तों इस टीम के जो मेन बॉलर हैं तो उनमें से यहाँ से चार बॉलर तो ये हो गए जो कि अच्छा खासा ओवर डालेंगे। उसके अलावा दोस्तों ऊपर देखेंगे तो अनुजा पाटिल, ये इस टीम के मेन पांच बॉलर हैं, इनका में से किसी को ओवर कट होता है तो फिर अश्विनी कुमारी या मीता पॉल के पास जा सकता है, लेकिन उसके चांसेस कम रहेंगे। एक बॉलर हो गए अनुजा पाटिल और नीचे चार बॉलर ये, ये इस टीम के पांच मेन बॉलर्स हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है सी जेड वुमेन्स की, लेकिन उससे पहले बता दूं जो फाइनल टीम आपको दिया जाएगा, फाइनल अपडेट मिलेगा वो टेलीग्राम पे मिलेगा, जिसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा फाइनल अपडेट और फाइनल टीम के लिए। डिस्क्रिप्शन में आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको इंस्टाग्राम ट्विटर का भी लिंक मिलेगा, तो वहाँ पर भी आप हमसे जरूर जुड़ जाइएगा, फॉलो भी कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों हम सीजेड वुमेन्स की। दो के दोनों में जीत के आ रही मजबूत टीम है, इनका बैटिंग स्पेशली टॉप ऑर्डर बहुत स्ट्रॉन्ग है। इस टीम की तरफ से आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे नुजहत परवीन, इनके साथ ओपन करने आएंगी यहाँ पे चाशी अख्तर। बात करें दोस्तों परवीन की, राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी करती हैं, इंडिया के लिए भी उन्होंने बहुत सारे गेम्स खेले हुए हैं। हालांकि स्ट्राइक रेट का थोड़ा मसला रहता है और जब से स्पेशली इंडिया टीम में ऋचा घोष आ गई हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तो फिर किसी के जल्दी वापसी नहीं होता क्योंकि वो ज़्यादा आक्रामक बैटिंग करती हैं, लेकिन फिर भी डोमेस्टिक में कीपिंग भी करती हैं, ओपन भी करती हैं। लास्ट गेम में उन्होंने तैंतीस की, उसके पहले सत्तावन की। अच्छी बल्लेबाज हैं डोमेस्टिक लेवल की, अपनी टीम में एज प्लेयर जरूर ट्राई करें। ओपन करते हुए नजर आएंगे, प्लस कीपिंग करेंगे तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, क्योंकि जिस हिसाब के सामने वाली टीम का बॉलिंग लाइनअप है तो मुझे लग रहा है फिर, फिर इनको एक अच्छी इनिंग खेलनी चाहिए। लास्ट गेम में तैंतीस, पहले में सत्तावन, कैप्टनसी के बड़े ऑप्शन इनके साथ ओपन करने आएंगी। कैप्टनसी का ऑप्शन मैं इसलिए इनको दे रहा हूँ, बैटिंग के बेस पे नहीं दे रहा, क्योंकि कीपिंग भी कर रहे हैं, तो यदि सामने वाली टीम के अच्छे खासे विकेट गिरेंगे तो निश्चित तौर में ये कुछ कैचिंग और स्टंपिंग की तो विकेट ले पॉइंट देंगे ही हमको, इसलिए मैं इनको कैप्टनसी ऑप्शन दे रहा हूँ। जैसा अख्तर दोनों मैच में अच्छा किया, चवालीस और तीस का, राइट हैंड बैट्समैन है, एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करेगा, मस्ट पिक रहेंगी। हेमलता की बात करें दोस्तों, right hand batsman off break bowling करती हैं, इंडिया के लिए भी खेलती हैं जब भी मौका मिलता है। लास्ट गेम में ग्यारह किए, पहले गेम में दो रन किए, दो ओवर की बॉलिंग भी कराई, ज़्यादा बॉलिंग नहीं करती हैं, एक आध दो ओवर कभी कभार डालते हुए दिख सकती हैं, तो ठीक ठाक से पिक है, एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिए, क्योंकि ऊपर बैटिंग कर रहे हैं। नीचे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे मुस्कान मलिक अच्छा करा हुआ बैटिंग से, चौंतीस और तेईस का स्कोर है, जीएल के अंदर ट्राई कर सकते हो, टू डाउन खेलते हुए नजर आएंगे, स्मॉल लीग रिस्की रहेंगी। अंजलि सिंह लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स दो से तीन बार जरूर डालेंगे, बैटिंग से ज़्यादा उम्मीद नहीं करिएगा, बैटिंग से दोनों मैच में कुछ खास नहीं करा हुआ, लेकिन बॉलिंग दो से तीन बार जरूर कराएंगी, एक विकेट निकाल चुकी हैं अब तक। बैटिंग सेक्शन में मिलेंगी, जरूर पिक कर सकते हो। यहाँ पे दिशा कसत मुझे कुछ खास लगी नहीं, छोड़ सकते हो। अंजलि सरवानी इंपॉर्टेंट रहेंगी, right arm medium pace bowling करती हैं, राइट हैंड बैट्समैन है, बल्ला भी चला सकती हैं। लास्ट गेम में सत्रह रन किए, पहले गेम में एक विकेट, लास्ट गेम में तीन विकेट, दो मैच में चार विकेट, चार ओवर की पूरी बॉलिंग करेंगी, प्लस थोड़ा बहुत बल्ला चला सकती हैं, तो ओवरऑल इंपॉर्टेंट पिक जरूर ट्राई करिएगा। अरुंधति रेड्डी ये भी इंडिया के लिए खेल चुकी हैं, लेकिन ये उतनी कुछ खास बॉलर मुझे नहीं लगती, ना तो उतना पेस जनरेट करती हैं, ना तो उतना लेंथ सही रहता है, मतलब सिर्फ देखा जाए तो ठीक ठाक सी पिक हैं। एक आज जीएल में ही ट्राई करें, ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं, और चार ओवर पूरे डाल भी नहीं रही, तीन तीन ओवर का ही बॉलिंग करा हुआ है। तनुजा कंवर की बात करें, लेफ्ट आर्म पेसर है, और लेफ्ट आर्म पेसर वैसे भी इंडिया में तो बहुत कम देखने को मिलते हैं, गिने चुने देखने को मिलते हैं। दो तीन बार डालेंगी, डेथ में भी डाल सकती हैं, ठीक ठाक से ऑप्शन है, ट्राई कर सकते हो। पूनम यादव लेग स्पिनर, इंडिया के एक समय मेन लेग स्पिनर हुआ करती थी, लेकिन फॉर्म इनका बहुत ख़राब है पिछले कुछ समय से। अब देखिए यहाँ पे भी डोमेस्टिक में दो मैच में सिर्फ एक एक विकेट मिला हुआ है। एज ए प्लेयर जरूर ट्राई करिए, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है, हर कंट्री में जा जाके खेलने का, इंडिया के लिए बहुत मैचेस उन्होंने खेले हैं, लेकिन अभी फॉर्म उतना साथ नहीं दे रहा। राशि कनौजिया की बात करें, ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है और इसने भी लास्ट गेम में तीन निकाले, पहले गेम में विकेट चार विकेट ये भी ले चुकी है, तो ओवरऑल ये भी इंपॉर्टेंट है आपकी टीम में। तो दोस्तों आपके सामने परफॉर्मेंस है, आप देख लीजिए सी जेड वुमेन्स का। और दोस्तों इस टीम के जो मेन बॉलर है, पांच बॉलर तो यहाँ से इस टीम के हो गए जो ये डालेंगे, इनमें से ज़्यादातर है कि तीन तीन ओवर ही बहुत बहुत सारे प्लेयर करते हैं, तो इनमें से जिसके भी ओवर करते हैं तो छठवें बॉलिंग का मेन ऑप्शन रहेगा अंजलि सिंह का, एक आध ओवर ही डालेंगे। यदि फिर इनके अलावा भी टीम चाहे तो एक आध ओवर कभी कभार ही हमले कराती है, लेकिन इनके चांसेस बहुत कम रहेंगे। अंजलि सिंह ही इनकी मेन छठवीं बॉलर हैं, ये चीज़ भी याद रखिएगा। अब दोस्तों इस मैच का टीम क्या चलिए मैं आपको टीम भी दिखा दे रहा हूँ, लेकिन जो फाइनल टीम आपको दिया जाएगा, फाइनल अपडेट मिलेगा वो टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल आपने जरूर ज्वाइन कर लेना है। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में पिन किया हुआ लिंक मिलेगा आपको, लिंक पे क्लिक करके तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाएँ। उन्नीस हज़ार के आसपास लोग ऑलरेडी वहाँ पे जुड़े हुए हैं, तो आप भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन में आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको इंस्टाग्राम ट्विटर का भी लिंक मिलेगा, तो वहाँ पर भी फॉलो कर लेना। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है अभी के लिए, चलिए टीम देखते हैं।
दोस्तों बात करें टीम की तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं नुजहत परवीन और माधुरी मेहता के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों मैंने दैलेन हेमलता को मेरी टीम में लिया हुआ है, यहाँ से जासिका अख्तर है, यहाँ से मैंने अंजलि अश्विनी कुमारी को लिया हुआ है। ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों अनुजा पाटिल मेरे पास है, यहाँ से मैंने प्रियंका प्रियदर्शनी को लिया हुआ है। बॉलिंग सेक्शन से पूनम यादव हैं, यहाँ से ए सरवारी को लिया हुआ है, यहाँ से एस इसाक हैं, यहाँ से मैंने राशि कनौजिया के साथ जा रहा हूँ। कैप्टनसी की दोस्तों बात करें तो अनुजा पाटिल हमारी कैप्टन है, ये आपको middle order to round batting करते हुए दिखेंगे, प्लस तीन से लेकर चार ओवर की पूरी बॉलिंग कराएंगे, इसलिए कैप्टनसी के सबसे बेहतरीन ऑप्शन मुझे यही लग रहे हैं। बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। वाइस कैप्टन दोस्तों नुजहत परवीन है, अच्छे फॉर्म में लग रहे हैं, ये बैटिंग से आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे, प्लस विकेट कीपिंग भी करेंगे तो वहाँ से भी अच्छा खासा पॉइंट देके जाएंगी, मजबूत टीम की कीपर हैं, तो इसलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन करा हुआ। अब दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन का आपके पास जो ऑप्शन बचता है इन दोनों के अलावा, ये दोनों मेरे हिसाब से स्मॉल लीग में तो बेस्ट हैं। इनके अलावा आप ट्राई कर सकते हो, बॉलर्स में ट्राई कर सकते हो, जैसे जैसे सरवानी बहुत अच्छी बॉलर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, राशि कनौजिया बहुत अच्छी लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स हैं, पूनम यादव हो गई ये, और प्रियंका प्रियदर्शनी स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट करें तो, तो ये कुछ सीबीसी का ऑप्शन थे ग्रैंड लीग के लिए। बाकी स्मॉल लीग में तो दोनों बेस्ट ही हैं। और अभी के लिए मेरा टीम भी यही है, अभी के लिए मैं भी इसी टीम से ही अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहा हूँ। लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है, आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत अपडेट हो सकता है, टॉस के अकॉर्डिंग टीम में चेंजेस होते रहते हैं, आपको पता है। तो जो भी मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर टॉस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दी जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल से अवश्य ज्वाइन हो जाइएगा इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में, और पहले कमेंट पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा आपको, टेलीग्राम का लिंक पर क्लिक करके आपने तुरंत टेलीग्राम से एंट्री ले लेनी है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करिए, और डिस्क्रिप्शन में थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको इंस्टाग्राम ट्विटर का भी लिंक मिलेगा, तो टेलीग्राम के साथ साथ वहाँ पे भी हमें जरूर फॉलो कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।